इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Paroxit 12.5 SR tablet selective serotonin reuptake inhibitor यानी कि एसएसआरआई दवाओं के समूह से संबंधित एक प्रकार का एंटीडिप्रेसेंट है। इसका इस्तेमाल डिप्रेशन और एंग्जाइटी से जुड़ी समस्याएं जैसे ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर और पैनिक डिसऑर्डर के इलाज के लिए किया जाता है। Paroxit 12.5 SR tablet आपके मूड को बेहतर बनाकर और एंग्जाइटी व तनाव से राहत देकर लोगों को डिप्रेशन से रिकवर करने में मदद करता है। It can be taken with or without food. इसे भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जा सकता है। Dose और कितनी बार आपको इसकी ज़रूरत है यह आपके डॉक्टर द्वारा बताए जाएंगे ताकि आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने के लिए सही मात्रा मिल सके। डॉक्टर आपको कम खुराक से शुरू कर सकता है और धीरे धीरे इसे बढ़ा सकता है। अपने डॉक्टर से बात किए बिना Dose न बदलें या इसे लेना बंद न करें, चाहे आप अच्छा महसूस कर रहे हों। ऐसा करने से आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है या आपको अप्रिय विड्रॉल लक्षण यानी कि एंग्जाइटी, बेचैनी, घबराहट, चक्कर, सोने में परेशानी आदि हो सकते हैं। अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इस दवा को नियमित तौर पर लें तथा हर दिन एक ही समय पर लें। अगर आपको सोने में परेशानी हो रही है तो आपका डॉक्टर आपको इसे सुबह लेने की सलाह दे सकता है। आपको बेहतर महसूस करना शुरू होने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं। Some common side effects of Paroxit 12.5 SR tablet include nausea, fatigue, dry mouth, loss of appetite, increased sweating, dizziness, nervousness, tremors, insomnia, यानी कि difficulty in sleeping, and constipation. Come sexual drive, देर से स्खलन और इरेक्टाइल डिसफंक्शन जैसे सेक्सुअल साइड इफेक्ट भी देखे जा सकते हैं। अगर आप अचानक से कोई असामान्य मूड का बिगड़ना या खुद को नुकसान पहुंचाने वाले विचार विकसित करते हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर को बता दें। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको एपिलेप्सी यानी कि दौरों का विकार या फिर डायबिटीज, लिवर या किडनी का रोग, हृदय संबंधी समस्याएं या ग्लूकोमा है तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। ये आपके इलाज को प्रभावित कर सकती हैं। गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए। कुछ अन्य दवाएं इसके काम करने के तरीके को प्रभावित कर सकती हैं, विशेष रूप से अन्य एंटी डिप्रेसेंट और माओ इनहिबिटर्स नामक दवाएं। कृपया अपने डॉक्टर को उन सभी दवाओं के बारे में बताएं जिन्हें आप सुरक्षित रहने के लिए ले रहे हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।